नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम उत्रम सोनी है और आज हम इस वीडियो के अंदर Library Science के Practical Subject, Colon Classification के अगले चैप्टर के जूलोजी यानि की जीव विज्ञान के बारे में पढ़ेंगे इसके अंदर क्या-क्या चीज़ आती है, वो सारा कुछ मैं आपको बताऊँगा, इसका formula घो כिस तरह है, उसके अंदर हमें word के जो code है, वो किस तरह से लगाने है, code को किस तरह से ढूणना है हमें subjects के अंदर, वो सारा कुछ मैं इसके अंदर आपको बता हूँ, यह शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ, कि जो colon classification की हमारी book है, यह 6th edition है colon classification का, कई users का मेरे पास comments आया, कि उनके पास यह book नहीं है, तो इसलिए मैंने आपको जो हमारी इस video की description box है, उसके अंदर इस book क PDF मैं डाल दूँगा, यानि कि इस book की PDF जो है, उसका link मैं उसके अंदर डाल दूँगा, तो वहां से जाके आप उस book को, यानि कि इस colon classification की 6th edition को पढ़ सकते हैं, और download भी कर सकते हैं, ताकि आपको आगे किसी भी तरह की कोई दिक्कत ना हो, तो चलिए, वीडियो शुरू कर सबसे पहले मैं आपको बता दूँँ कि आज का chapter होगा, के जूलोजी यानि की जीव विग्यान, इसके अंदर हमें formula दिया हुआ है, वैसे तो book में हमें अलग formula दिया गया है, जो book का formula है, वो गलत है, आपको इसको काट के दुबारा formula लिख लेना है, सही, सही formula क्या होगा, स तो इसमें P2 होगी, वो हमें L medicine से लेनी है, उसके बाद हम बात करें, इसकी P की, यानि की के जूलोजी की P की, तो इसके अंदर हमें जानवरों के natural groups को बताया गया है, यानि की कौन-कौन से जानवर होते हैं, किस तरह के जानवर होते हैं, उन जानवरों को दो भागों में बांटा गया है, पहला भाग तो है, बीना रीड की हड़ी वाले जानवर, बीना रीड की हड़ी वाले जानवरों को हमें एक से आठ तक के अंकन में दिया गया है, यानि कि सबसे पहले एक पे हमें बीना रीड की हड़ी वाले जानवर दिये गये हैं, वो दो से शुरू हो हैं थ les Luna 8 पर हमारे खतम होते हैं इसके बाद हम 9 से शुरू करें आनुक हमें रीड़गी एड़ से लेनी है यानिकि जो medicine की personality है उसके अंदर से लेनी है like to wszyscy also that at the पी के अंदर हम जब जाते हैं तो वहाँ पे हमिन जो शारीरिक सरंचना है उसके शरीर के यानिकी मानव शरीर के अंग दिये गए हैं तो जैसे वैसे देखा जाए तो मानव शरीर के अंग और जानवरों के अंग लगबग से समान ही होते हैं तो हमें के जू लो जी यानि की जीव विज्यान की अगर जानवरों के अंगों के बारे में कहीं भी बताया जाए या पूछा जाए तो वहां पे हम एल मैडिस कि पहलंगे वहार मैडिसिन की अंदर से आयेका उसके बाद हम इखम 2पी की बात करें तो इकम तुपी जो है मध्धी जी बायसिक की अंदर से लेनी है जी बायसिया चप्टर हम पहले कर चूके हैं उसके अंदर जो भी रूल है या formula है वो मैंने सारा कुछ बता दिया है हमें जी biology की अंदर जाना है जी biology की हम इकम 2P में ही जाएंगे यहां पर book में भी हमें निर्देश दिया गया है कि forci in Ecom2P as in Geology with the following edition यानि कि ये जो दो subdivisions दिये गए हमें income 2pk यह दो subdivisions तो हमें ले नहीं हैं उसके अलावा यानि इन दोनों के अलावा अगर हमें कोई भी word दे दिया जाता है title के अंदर तो उसके लिए हम उसका code लेने के लिए गory saturation के धुरास में जाएंगे तो phidology की ही आएंगे जैसा कि इसमें हमें निर्देश दिया गया है कि इच ओफ द अबोव थ्री टू भी ये कटा हुआ यहां पे डिवाइड एस थ्री थ्री यानि कि त्री थ्री मेटाबोलेजम की जो भी सब डिविजन्स है वो सारे इन तीनों के अंदर ही आएगी वो मैंने रूल आपको detail में समझा दिया था जब हमने जीrü बायोजी की क्लास की थी तो वहां पर एप उस वीडियो में जाके उसको वापी 550 से समझ सकते हैं उसके बाद हम देखेbon तो यह दो चीजिया आजाएगी मैंने आपको बता दिया कि वह यहां आईगी formula के अंदर यही हमें दिया हुआ है उसके बाद कई word है जो आपको इसके अंदर book के अंदर add कर लेने हैं जो कि इसमें आपको हो सकता है समझ में न आए जैसे कि यहाँ पे 2.70 नमबर page पर हमें 92 code दिया गया है 92 के अंदर हमें pieces लिखा गया है उसके साथ में आप coma लगा के fish लिख लेंगे यानि कि मचली आप इसके साथ में coma या object लगा के लिख लेंगे उसके बाद हमें 9325 यानि कि 9325 नमबर code दिया गया है उसके अंदर हमें आपको frog लिख लेना है यानि कि जो मेंड़क होता है आपको मेंड़क यहां लिख लेना है उसके बाद यानि कि टाइटल में अगर इस तरह के word आ जाते हैं तो आपको ये code लगाने हैं उसके बाद हम 94932 पे जाएं यानि कि ये 94932 code दिया गया है उसके आगे आप कोमा लगा के snake लिख ले यानि कि साप है कि आपने इसके अंदर कुछ लिखा तो नहीं गुआ तो वह देखता है कि उसके अंदर अगर आपने कुछ लिखा है तो वह आपको बुक अंदर ले जाने के लिए अलाव नहीं करता है लेकिन अगर आपने पैंसिल से सब कुछ लिखा होगा तो आप हाथो हाथ उसको मिटा भी सकते हैं इरेजर की सहायता से इसलिए मैंने आपको ये बताया है कि आपको सारा कुछ जो भी मैं करेक्शन करवाता हूं वो आपको पैंसिल से ही करनी है ना कि पैंसिल उसके बाद आगे हम जाएं तो आगे चेंज करने वाली कोई भी चीज नहीं है तो यहाँ पर हम जो हमारे टाइटल है जो इस से रिलेटड यानि कि के जूलोजी के चैप्टर से रिलेटड जो भी टाइटल आ सकते हैं वो मैं आपको टाइटल करवा देता हूँ तो यह हमारे सामने कुछ टाइटल है जो की के जुलोजी के चप्टर से आ सकते है सबसे पहला टाइटल है Nervous System of Snakes यानि कि Snakes का सांफ का Nervous System की बात हो रही है यहाँ पर कि Nervous System क्या है यह कोई शरीर का अंग है कोई बीमारी है लेकिन यहाँ पर एक वर्ड आ जाता है Nervous तो यह हम यह तो कोई भी बता सकता है क्योंकि जो डिप्लोमा करते हैं या कोई डिगरी कर रहा है तो कम मिनिमाम प्लस टू पास तो होगा तो यह हम इससे आइडिया लगा सकते है कि जो Nervous System है वो एक Medical Science से Related शब्द हो सकता है ना भी आइडिया लगा सके तो हम Index में जाके देख सकते है कि Nervous System हमें दिया गया है उसका जो कोड है वो कहां पे दिया गया है तो यह जो Snake है तो मैंने आपको वैसे लिखवाया था इसके अंदर जो हमारे यह कोड था 94932 इसके अंदर मैंने Snake लिखवाया था तो यह Snake वर्ड तो हम as it is इसके अंदर लिखते हैंगे सबसे पहले हमारी जो Main Class है जो Logi की K Main Class है वो K लगा देंगे उसके बाद हम Snake का जो Code है वो Snake का Code लगा देंगे 94932 यह हमने इसके साथ में क्यों लगाया है क्योंकि यह जो Snake Word आता है यह हमारी P के अंदर आ रहा है यानि कि जो Kejology है उसकी P के अंदर ही आ रहा है यह Snake Word यानि कि जानवरों के बारे में अलगलग बता रहे हैं कि कौन-कौन से जानवर हो सकते हैं उसके बाद Nervous System के लिए हम यहाँ Index में देख सकते हैं लेकिन हमें Index जो हमें कहां जाने के निदेश देता है और उसका Code क्या बताता है तो Index में चलते हैं यानि कि डैसG जगनार्वास ही आएगा यानि कि शिष्टं के भारे में हमंँ यहां बतायेगा, यह नहीं था eq यहां एक टी-इसुटर की प्यज़ रहे गाना है, लेकिन अगर हम में जासकते हैं या नहीं, लेकिन गर दो चेप्टर के प्टर जाने क्ट ए तो इसके अंदर कहीं भी हमें निर्देश नहीं दिये गए हैं कि आपको G की G Biology की P में जाना है G Biology के अंदर तो जाने के निर्देश हैं लेकिन उसमें भी यह बताए गए कि आपको E कम 2P के अंदर ही जाना है पी में नहीं जाना उसके बाद हम Nervous System में देखें तो यह K में जाने के लिए हमें बता रहे हैं लेकिन K की P2 में बता रहे हैं तो K की P2 जो है यहां मैंने आपको बताए कि K की P2 के लिए आपको यहां बताया जा रहा है कि L Medicine के P में ही आपको जाना है उसके हिसाब से यानि कि आपको L Medicine में जाना होगा उसके अलावा यहाँ पे यही word मिलता है कि आपको L के अंदर जाना है L की P में यानि कि personality में आप देखेंगे तो आपको 7 code वहाँ पे मिलता है nervous system का तो उसके लिए हम क्या करेंगे जो L Medicine का chapter है उसके अंदर हम जाएंगे और वहाँ देखेंगे कि हमें 7 पे nervous system मिलता है या नहीं तो यहाँ पे हम देखेंगे यह हमारा L Medicine का chapter हो गया उसकी P यहाँ से शुरू है इसके अंदर हम देखेंगे 7 number पर क्या दिया गया तो यह हम देखेंगे यह हमें बॉल्ड करके दिया गया 7 पे nervous system तो हम वापिस हमारे chapter में आएंगे टाइटल में आते हैं और टाइटल में हम जो nervous system का code है वो लिख देंगे लेकिन क्यूंकि यह हमारी P2 है के जूलोजी की P2 है इसलिए हम कोमा लगाएंगे जैसा कि हमें formula में दिया हुआ है यह उपर formula जो हमारा लिखा हुआ है यहाँ पे P2 लगाने से पहले आपको कोमा लगाना होगा तो हम वापिस title में आएं तो title के अंदर हम जो 7 है nervous system का वो लगा देंगे यह हमारा answer हो जाता है nervous system of snakes का उसके बाद दूसरा title आता है ecology of flying animal तो यहाँ पे दो word आजाते हैं ecology और एक flying animal तो ecology के लिए वैसे मैंने आपको chapter करवाय था G biology का उसके अंदर ecology word दिया गया है हमें उसके अलावा हम search भी कर सकते हैं index के अंदर कि हमें ecology word कहां दिया गया उसके अलावा flying animal दिया गया अब देखें हमारा हम chapter जो के जूलोजी का है यहाँ शे शुरू होती है इसकी P है या P शुरू होती है P हमारी यहाँ पे खतम होती है यानि कि इतने सारे page में यह दिया गया तो हम जब exam करेंगे मान लीजे यह कभी भी हम जब यह chapter करेंगे तो एक word डूणने के लिए हमें काफी सारा time लग सकता है तो उसके लिए हमें यहाँ एक हम सहुलियत कह सकते हैं हमें एक प्रदान की गई है कि K-Geology का जो chapter खतम होता है तो उसके बाद हमें दिया गया K-Geology Index of Index to Natural Groups यानि कि यहाँ पे जो K-Geology की P है उसके बारे में यहाँ पे सारा कुछ बताया गया है वो आपको A से लेके Z तक जितने भी word दिये गए है K-Geology के chapter के अंदर उनको आपको A से Z तक बताया गया है यानि कि अगर आपको कोई word ढूणना है तो वो code के थुरू ना ढूंड कि आप यहाँ पे उसकी spelling के थुरू इसको ढूंड सकते है और उसका जो code है वो उसके आगे दिया गया है वो आप लगा सकते है तो यहाँ पे आपको flying animal देखना है तो हम flying animal के लिए यह हमारा A है उसके बाद B है C हम F पे जाएंगे F पे हमें flying animal कहां मिलता है तो यह हमारा F यहाँ से शुरू होता है उसके अंदर हम देखेंगे flying animal तो यह हमें यहाँ पे flying animal मिल जाता है उसका code हमें दिया गया है 9958 वैसे तो यह सही है क्योंकि के जुलोजी के जो चीज़े हैं वो सारी हमें दिग हुई है उसके अलावा यहाँ पे भी हम देख सकते हैं के जुलोजी के चैप्टर में कि 9958 सही है या नहीं तो हम यहाँ अगर सर्च करें के जुलोजी का चैप्टर 9958 हमें flying animal का दिया हुए code जो की हमारी पी है यानि की के जुलोजी की पी है तो सबसे पहले के की हम मेन क्लास लगाएंगे जुलोजी की के आ गया इसके बाद हम इसका code लगा देंगे flying animal का 9958 ठीक है इसके बाद जो के जुलोजी है वो हम देखेंगे की हमें कहां मिलता है वैसे तो यह मिल जाएगा आपको जी बाइलोजी की क्लास में मैं सीधा वहाँ पे आपको दिखा देता हूँ यह हमारी इकम टूपी है इसके अंदर हमें बताया गया कि आपको जी बाइलोजी की अंदर जाना है पांच नबर पर यानि कि एकोलोजी का जो कोड़ है वो पांच है तो हम यहां पांच जो है हमारे टाइटल के अंदर लिखते हैंगे लेकिन इस पांच से पहले हमारा जो कनेक्टिव सिंबल है वो क्या आएगा जो जी बायोजी में जाने के लिए हम निर्देश दिया जा रहा है इक कम टूपी के अंदर तो इकम टूपी के लिए हम कोडन लगाएंगे सबसे पहले यह हमारा आंसर यहां कंप्लीट हो जाएगा इकोलोजी ओफ फ्लाइंग एनिमल क इसके बाद तीसरा टाइटल आता है इंसेक्ट ओफ जापान तो यहां पर एक इंसेक्ट वर्ड हो गया एक जापान हो गया जापान हम देखें तो यह हमें स्पेस आइसोलेट से लेके आना होगा वर्ड यह जगहां का नाम है एक देश का नाम है तो स्पेस आइसोलेट में कोड हमें मिले उसके बाद इंसेक्ट का वर्ड जो हम कोड कर जो है हम देख लेंगे सबसे पहले हिसके अंदर तो हम हमारे माने class लगा देंगे जूलोजी की उसके बाद इंसेक्ट वर्ड हम और देखेंगे इनके मत्स हम ветciowej और तो जो दिया गया है इंसेक्ट आई से शुरू होता है as it is spelling हम देख लेंगे यहां पर हम इंसेक्ट आदिया गया है उसका जो code है वो 86 है यह हमारी पी है इसलिए हम सीधा यहां पर 86 लिख देंगे उसके बाद जापान वर्ड आता है तो जापान हमें space isolate से ले क्याना है लेकिन यहां पर हमें एक rule follow करना होगा जो की जी बायलोजी का एक rule है वो मैंने आपको जी बायलोजी के chapter के अंदर नहीं बताया क्योंकि उसके अंदर उससे related कोई भी title नहीं आया था इसलिए मैंने वो rule आपको नहीं बताया था मैं आपको इस वीडियो के अंदर बता देता हूं तो यह जो rule है आप चाहें तो लिख सकते हैं अपनी नोटबुक के अंदर या जी बायलोजी का अगर आपके chapter किया है तो उसके अंदर भी आप लिख सकते हैं हम जी बायलोजी की class के अंदर जाते हैं वहां हम देखते हैं इसमें rule यह है कि जी बायलो की तो उसके लिए अगर उस टाइटल के अंदर उस स्पेसिफिक टाइटल के अंदर कोई भी जगहां का नाम दिया जाता है चाहे हम both G-Biology Mariola की class कर रहे हैं तो G-Biology की class के एक title आ जाता है हमारे सामने उस title के अंदर हमें एक जगह का नाम दिया याने कि उसका जो code है हमें Space hypoth g के अंदर से लेकर आना होगा तो उससे पहले याने कि सबसे उससे पहले हमें जो हमारी ecom2p है वो लिखनी होगी ecom2p के अंदर हम code किसका लगाँगे मान लीजे उस title के अंदर हमें ecom2p से related कोई भी word हमें नहीं दिया गया तो हम क्या करेंगी क्योंकि ये nature की बात हो रही होगी nature के अंदर सारी जगहों के अंदर आती है nature की बात होती है तो यहां पे हमें ecom2p के अंदर 1,2 यानि की 12 नंबर पे हमें natural history दिया गया है natural history word दिया गया है इसके अंदर जो ये code है 12 ये हमें लगाना होगा अगर g biology से related किसी भी title के अंदर जगहां का नाम दे दिया जाता है यानि की g biology के chapter की ecom2p से related अगर कोई भी word हमें दे दिया जाता है किसी title के अंदर तो वहां पे अगर एक जगहां का नाम मिलता है हमें तो वहां पे सबसे पहले हम ecom2p की 12 नंबर लगाएंगे natural history का उस 12 के बाद हम जो हमारा जगहां का नाम होगा वो लगाएंगे तो यहां पे हम देखें तो इस title के अंदर हमें जापान word दिया गया है जिसका code हमें space isolate के अंदर से लेकिया आना है लेकिन उससे पहले हम क्यूंकि हमें इसकी ecom2p के अंदर निदेश दिया जा रहा है कि आपको gbiology की ecom2p के अंदर जाना है तो उसके बाद हम जापान का code लेकि आएंगे हमारी space isolate के chapter से यह space isolate उपर उपर शुरू हो जाता है इसके अंदर हम हमें यह 42 पे दिया गया है जापान बैयानलिस नंबर पे जापान दिया गया यानि कि जापान का जो code है वो बैयानलिस है डोट के बाद हम यहां पे सीधा बैयानलिस लिख देंगे तो यह code हमारा हो जाता है insect of जापान का k86,12.42 यह answer हो गया complete इसके बाद हमें चोथा टाइटल मिलता है iron metabolism in mammals मामाल्स यानि कि स्थन धारी जो जानवर होते हैं उनके उनको कहते हैं मामस यह मैमस जो भी होता है तो उसके अंदर हम क्या करेंगे यह हमारी पी है मामस जो है यह पी है हमारी उसके बाद हमें दूसरा वड़ दो वड़ दिये गए हैं इसके अंदर इसके अलावा एक iron और एक metabolism सबसे पहले हम यहां के जुलोजी की मेइन क्लास लगाने इसके बाद बी जो है मामस का और उसका कोड़ हम लिया आएंगे यह हमारा हम देखेंगे म अंपे मामस कहा दिया हूआ है इसके बाद हम देखेंगे कि iron कहा मिलता है और Metabolism का मिलता है तो सबसे पहले हम Metabolism देख लेते है Metabolism जो है हमें G-Biology की Class के अंदर मिलता है G-Biology की Class में अगर हम जाएं यह हमें 3-3 पे मिलता है Metabolism तो यह G-Biology की Class में जाने के लिए हमें निर्देश दिया गया था इकम 2P में इसके लिए हम Colon लगाएंगे सबसे पहले उसके बाद 3-3 लगा देंगे Metabolism का उसके बाद यहां Iron Word आजाता है Iron Word को हम ध्यान से देखें तो यह एक तरह का पदार्थ है जो कि खनीज से हमें प्राप्त होता है Iron तो यह जो जितने भी खनीज के पदार्थ होते हैं वो सारे हमारे E-chemistry के अंदर हमें मिलते हैं वैसे Mining के अंदर मिलने चाहिए लेकिन Mining के अंदर नहीं आए अगता है जितने भी इस तरह के पदार्थ होते हैं Sona, Chandi, Jink, Tamba जो बगएरा जो भी होता है सारा कुछ हमारे E-chemistry के अंदर आता है तो वहाँ से लेकिए आंगे लेकिन हम इस Chapter के अंदर देखें तो हमें कहीं भी E-chemistry में जाने का निर्देश नहीं दिया जाता है के जिलोजी के अंदर तो इसके अंदर जैसे हमने I-botany की Class की थी I-botany का जब Chapter के अंदर मैंने आपको एक बात कही थी अगर आपको कभी भी I-botany के एक Title के अंदर कोई भी ऐसा Word दिया जाता है कोई ऐसी धातू दी जाती है जो की Chemistry के अंदर ही हमें मिल सकती है तो उसके लिए वहाँ पे वो जो धातू होगी वो धातू हमारी 2M के अंदर इस्तेमाल होगी 2M यानि पदार्थ मतलब कि दूसरा जो पदार्थ होता है वो आएगा उसके अंदर M जो होता है वो पदार्थ होता है यहाँ पे 2M हमें लेनी है अगर M दिया होता तो वो हमें formula में इसके अंदर दे दिया जाता लेकिन यहां पे formula में हमें M की कोई भी बात नहीं कही जारी इसलिए अगर कभी भी धातु आती है यह पदार्थ होता है यह हमें सबको पता है अगर धातु आ जाता है तो हम 2M के अंदर लिखेंगे जो M होती है वैसे तो E से पहले आती है P M E S T होता है लेकिन यहाँ पे क्योंकि हमारी यह 2 M है तो 2 M आने के लिए हम E के बाद लगाएंगे यहाँ पे हमारी 2 M तो यहाँ पे 2 M के लिए हमने सैमी कोलम लगा दिया उसका जो connective symbol होता है उसके बाद हम E chemistry की class में जाएंगे और वहाँ से जो iron code है iron word है उसका code लगा लेकि आएंगे यह हमारा E chemistry का chapter है इसके अंदर हमें iron दिया गया है 182 पे तो यह हम code यहाँ पे लगा देंगे ठीक है यह कैसे लगाए है मैंने आपको समझा दिया है कि 182 है जो है iron का code है यह हमारा 2 M है 2 M जो है E के बाद आएगा इसलिए हमने इसको E के बाद लिखा है अगर 2 M के जगा M होता तो हम यह E से पहले लिखते लेकिं यहाँ formula में K geology के formula में हमें कहीं भी M का जिक्र नहीं किया गया इसलिए हम इसको 2 M कहेंगे 2 M ही यहाँ पे आएगी अगर आपके पास आपकी university की book हो तो उसके अंदर भी आप देख सकते हैं यह निदेश आपको वहाँ पे भी मिलता है यह rule है जो कि आपको याद रखना है उसके अलावा जो एक rule मैंने इसके अंदर आपको निया rule बताया G biology का जो rule था वो आपको भी लिखके रख लेना है या आपको याद कर लेना है उस rule को कि अगर कई भी G biology के title के अंदर आपको जगहां का नाम दिये जाता है तो सबसे पहले आपको natural history का code e-come to PC 12 number लेके आना है वो लगाना है उसके बाद आप जगहां का code लगाएंगे तो हमारा जो के जूलोजी का chapter है वो यहाँ पे खतम हो जाता है सारा जो इसका formula है जो इसके rule है वो सारा कुछ मैंने आपको करवा दिया है जो title है वो भी लगबग आपको करवा दिया है तो इससे related लगबग यही कुछ होता है और ज़्यादा इसमें समझने वाली कोई बात नहीं है अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे like जरूर करें और हमारे चैनल को subscribe करें ताकि नई जो वीडियो हमारी होगी वो आपके पास notification आजाए Thank you